Hello Dosto, welcome to inyle Tech and welcome to new video. दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ realme C12, जो कि MediaTek Helio G35 processor के साथ आता है और उसके साथ साथ 6000 mAh battery के साथ आता है। तो दोस्तों इस वीडियो को आप एंड तक देखते रहे क्योंकि आज इस वीडियो में हम लोग realme C12 के बारे में सब कुछ डिटेल में बात करेंगे और ये डिवाइस आपको लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए उसके बारे में भी बात करेंगे। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों यही है realme C12 का बॉक्स और बॉक्स के सामने की तरफ की बात करें तो हमें C12 branding दिया गया है और number one quality smartphone brand यहाँ पे ऊपर की तरफ लिखा गया है और नीचे realme का ब्रांडिंग दिया गया है और लेफ्ट साइड और राइट साइड में realme C12 लिखा गया है। और नीचे की तरफ की बात करें तो हमें यहाँ पे बॉक्स कंटेंट में क्या क्या है और कलर और प्राइसिंग के बारे में बताया गया है। और दोस्तों पीछे की साइड की बात करें तो हमें यहाँ पे कुछ स्पेसिफिकेशंस के बारे में जानकारी दिया गया है, जैसे कि six thousand M H battery, thirteen megapixel camera और six point five inch full display और इंस्टेंट फिंगरप्रिंट सेंसर, ये सब वगैरह वगैरह। तो दोस्तों बॉक्स को जल्दी से ओपन करते हैं, देखते हैं बॉक्स कंटेंट हमें क्या क्या देखने को मिलता है। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे सील को कर दिया कट और बॉक्स को ओपन करते हैं। और दोस्तों बॉक्स को ओपन करते ही सबसे पहले हमें देखने को मिलता है realme की तरफ से एक वेलकमिंग एनवेलप और उसके अंदर हमें सिम इजेक्टर टूल मिलता है और कुछ पेपर बॉक्स देखने को मिलता है। और उसके बाद दोस्तों हमें देखने को मिलता है हमारा फ़ोन और फ़ोन को हम लोग थोड़ा सा साइड में रखते हैं और देखते हैं बाकी बॉक्स कंटेंट और क्या क्या है। तो दोस्तों यहाँ पर हमें देखने को मिलता है एक USB to micro USB cable और उसके बाद दोस्तों एक 10 वाट का चार्जर मिलता है। तो दोस्तों यही था बॉक्स कंटेंट्स और बॉक्स के अंदर हमें कोई कवर देखने को नहीं मिला, कोई सिलिकॉन केस देखने को नहीं मिला। तो दोस्तों ये सबको हम लोग साइड में रखते हैं और देखते हैं हमारा फ़ोन। और फ़ोन हमारा प्लास्टिक रैपर के अंदर है और इसको मैं निकाल लेता हूँ और इसके पीछे जो स्टिकर है उसको भी मैं निकाल लेता हूँ। तो ये रहा हमारा फ़ोन। तो दोस्तों फ़ोन का फिजिकल ओवरव्यू के बारे में बात करें तो फ़ोन का ऊपर की तरफ हमें कुछ भी देखने को नहीं मिलता है, बिल्कुल क्लीन देखने को मिलता है। और नीचे की तरफ की बात करें तो हमें three point five M M jack देखने को मिलता है और उसके बाद प्राइमरी माइक्रोफोन और उसके बाद हमें माइक्रो यूएसबी पोर्ट देखने को मिलता है और उसके बाद हमें स्पीकर ग्रिल देखने को मिलता है। और दोस्तों फ़ोन की लेफ्ट साइड की तरफ की बात करें तो हमें यहाँ पे सिम ट्रे देखने को मिलता है जो कि dedicated micro SD card slot के साथ आता है, जो कि अच्छी बात होती है। और दोस्तों राइट साइड की तरफ की बात करें तो हमें यहाँ पे पावर बटन और वॉल्यूम अप डाउन का बटन देखने को मिलता है और जो कि नाइस टेक्टाइल फीडबैक के साथ आता है। और दोस्तों फ़ोन की पीछे की साइड की बात करें तो हमें यहाँ पे जियोमेट्रिक ग्रेडियंट फिनिश के साथ एक बैग देखने को मिलता है जो कि प्लास्टिक का है और यहाँ पर आपको ग्रुप देखने को मिल जाता है और यहाँ पर आपको फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है और यहाँ पर ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है और यहाँ पे एलईडी फ्लैश देखने को मिल जाता है और यहाँ पर आपको realme का ब्रांडिंग देखने को मिल जाता है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं फ़ोन का डिज़ाइन एंड बिल्ड क्वालिटी के बारे में। तो दोस्तों ये जो फ़ोन realme C12 हमें देखने को मिलता है ये टोटली प्लास्टिक का बना हुआ है और पीछे की तरफ हमें यहाँ पे फील हो रहा है कि ये प्लास्टिक है और साइड की तरफ भी यहाँ पे प्लास्टिक यूज़ किया गया है। ये दिखने में मेटल जैसा लग रहा है बट ये प्लास्टिक है और आप जब इस फ़ोन को हाथ में पकड़ेंगे तो आपको ग्लास जैसा फील नहीं होगा, एक चीप सा प्लास्टिक सा फील आपको होगा, ग्लास जैसा प्रीमियम फील आपको नहीं होगा इसके अंदर। और उसके बाद दोस्तों इस पीछे की तरफ की बात करें तो यहाँ पे जो ग्रेडियंट फिनिश दिया गया है और इसके साथ साथ ये प्लेन ग्लास जैसा नहीं है और इसके अंदर कुछ टेक्सचर किया गया है, जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें आवाज़ आ रहा है। तो इसके चलते क्या होगा कि इसके अंदर जो फिंगरप्रिंट है आपका पीछे फिंगरप्रिंट जल्दी से कैच नहीं होगा। तो ये एक अच्छा चीज़ लगा मेरे को। तो दोस्तों इसका जो ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी है वो डिसेंट है, आपको एक डिसेंट बिल्ड क्वालिटी का फ़ोन देखने को मिल जाता है realme C12। और दोस्तों इसका वेट है 209 ग्राम। तो दोस्तों आप बात कर लेते हैं realme C12 का डिस्प्ले के बारे में। तो दोस्तों realme C12 में हमें 6.52 इंच का एक एच डी प्लस डिस्प्ले दिया गया है और इसका स्क्रीन टू बॉडी रेशियो है 88.7% और इस डिस्प्ले का जो एक्सेप्ट रेशियो है वो है ट्वेंटी इस टू नाइन। और दोस्तों इस डिस्प्ले के अंदर आपको ऊपर साइड की तरफ और ऊपर की तरफ उतना बेजल देखने को नहीं मिलेगा, बट नीचे की तरफ चिन थोड़ा सा है। और दोस्तों इसका डिस्प्ले का व्यूइंग एंगल के बारे में बात करें तो आपको इसमें डिसेंट व्यूइंग एंगल देखने को मिल जाता है और आप थोड़ा सा इसको टिल्ट करेंगे तो आपको थोड़ा सा ब्लरी देखने को मिल सकता है। और दोस्तों इसके बाद इसका जो डे लाइट विजिबिलिटी है उसके बारे में बात करें तो आपको एक डिसेंट एक्सपीरियंस मिलेगा, आपको एक डिसेंट क्वालिटी का डिस्प्ले इसके अंदर मिलता है और डायरेक्ट सनलाइट में आपको ये डिस्प्ले उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं देगा। और दोस्तों उसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं स्टोरेज एंड रैम के बारे में। तो दोस्तों इसके अंदर हमें थ्री जी बी रैम देखने को मिलता है और थर्टी टू जी बी स्टोरेज देखने को मिलता है। और दोस्तों इसके अंदर आप माइक्रो एस डी कार्ड लगा सकते हैं, up to two fifty six G B तक आप इसको एक्सपेंड कर सकते हैं। तो दोस्तों उसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं इसका सेंसर्स के बारे में। तो इसके अंदर आपको बेसिक जो सेंसर्स होता है वो सेंसर्स आपको देखने को मिल जाता है, जैसे कि कंपास सेंसर, जायरोस्कोप सेंसर, ये सारा सेंसर्स आपको देखने को मिल जाता है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है इस प्राइस रेंज का एक डिवाइस में। और दोस्तों उसके बाद बात कर लेते हैं face unlock and fingerprint scanner के बारे में। तो दोस्तों फेस अनलॉक और फिंगरप्रिंट स्कैनर इसके अंदर जो दिया गया है वो अच्छा है, अच्छा रिस्पॉन्स करता है। तो आपको मैं एक टेस्ट करके दिखाता हूँ। तो फिंगरप्रिंट स्कैनर पहले देख लेते हैं, फास्ट है। और फेस अनलॉक भी देख लेते हैं, आप देख सकते हैं कि फेस अनलॉक भी जल्दी काम कर रहा है। और उसके बाद दोस्तों इसका सॉफ्टवेयर के बारे में बात करें तो ये realme UI version 1.0 पे चल रहा है और एंड्रॉयड वर्जन एंड्रॉयड 10 के ऊपर रन कर रहा है। और इसमें जो आपको सिक्योरिटी पैच देखने को मिलता है वो जुलाई 2020 का देखने को मिलता है। तो दोस्तों आप बात कर लेते हैं इसका परफॉर्मेंस के बारे में, जो कि इंपॉर्टेंट होता है किसी भी फ़ोन में। तो दोस्तों इसमें हमें देखने को मिलता है MediaTek Helio G thirty five processor. MediaTek Helio G thirty five processor एक 8000 से 10000 के रेंज के हिसाब से जो फ़ोन आता है उसके हिसाब से ठीक है, बट इसके अंदर जो प्रोसेसर और रैम मैनेजमेंट है वो उतना अच्छा नहीं है। आपको डे टू डे लाइफ में, डे टू डे मल्टीटास्किंग में इसके अंदर लैग स्टार्टर देखने को मिल जाता है। और मैं इसको एक दिन यूज़ कर रहा हूँ तो इसके अंदर लैग स्टार्टर हमें देखने को मिला है। और डे टू डे लाइफ में आपको ये उतना फ्लूइड एक्सपीरियंस नहीं देगा, इतना अच्छा एक्सपीरियंस नहीं देगा। और दोस्तों गेम की बात करें तो इसके अंदर पबजी गेम एकदम लोएस्ट सेटिंग में चलता है, तो इसके अंदर पबजी गेम खेलने का कोई चांस ही नहीं है। तो इसके अंदर आपको पबजी गेम में मज़ा नहीं आएगा, कोई भी गेम में मज़ा नहीं आएगा। तो मल्टीटास्किंग में भी ये लैग करता है और गेमिंग में स्टार्टिंग में आप आठ हज़ार दस हज़ार रेंज के प्राइस में क्या एक्सपेक्ट कर सकते हो। तो बट एट थाउजेंड और टेन थाउजेंड के प्राइस पॉइंट के हिसाब से दूसरा फ़ोन आ जाते हैं जिसमें हमें अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिलता है। बट realme C12 में उतना अच्छा ऑप्टिमाइजेशन नहीं है, इसके अंदर आपको लैग स्टार्टअप देखने को मिलता है। तो प्रोसेसर के मामले में ये थोड़ा वीक है। और प्रोसेसर के बारे में बात करें और मल्टीटास्किंग के बारे में बात करें तो इसमें थोड़ा सा ये लैग करता है, इसका यूआई भी लैग करता है। तो दोस्तों आप बात कर लेते हैं इसका कैमरे के बारे में, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होता है एक मोबाइल में। तो दोस्तों realme C12 में हमें ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है और उसके अंदर प्राइमरी सेंसर जो देखने को मिलता है वो 13 मेगापिक्सल f2.2 aperture का, और उसके साथ साथ एक ब्लैक एंड वाइट सेंसर देखने को मिलता है 2 मेगापिक्सल का f2.4 aperture का, और उसके साथ साथ एक मैक्रो सेंसर देखने को मिलता है f2.2 का 2 मेगापिक्सल का। तो दोस्तों हम लोग अगर कैमरा एप्लीकेशन के अंदर चले तो हमें यहाँ पे बहुत सारा मोड देखने को मिल जाता है, photo mode, portrait mode, video mode, night mode. और मोड के अंदर आप अगर चलेंगे तो इसके अंदर बहुत सारा मोड देखने को मिल जाता है, जैसे कि time lapse, ultra macro, Google lens, slow motion, expert, panorama, ये सारा मोड आपको देखने को मिल जाता है। और दोस्तों इसका इमेज क्वालिटी के बारे में बात करें तो इसमें हमें डिसेंट क्वालिटी का इमेज क्वालिटी देखने को मिल जाता है। और इसके अंदर फोटो के अंदर, वीडियो के अंदर आपको उतना अच्छा खास क्वालिटी का फोटो देखने को नहीं मिलेगा और वीडियो भी आपको उतना अच्छा देखने को नहीं मिलेगा। और इसके अंदर सेवन ट्वेंटी पी और फुल एच डी में आप वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं अप टू थर्टी एफ पी एस तक, और इसमें सिक्सटी एफ पी एस आपको देखने को नहीं मिलता है। और इसमें जो सेल्फी कैमरा दिया गया है वो फाइव मेगापिक्सल का कैमरा है और सेल्फी कैमरा मैं बोलूँगा कि उतना अच्छा नहीं है इसके अंदर। तो दोस्तों ओवरऑल इस फ़ोन का कैमरा के बारे में बात करें तो इसमें आपको डिसेंट क्वालिटी का फ़ोटो देखने को मिलता है, तो इसके अंदर कुछ खास आपको देखने को नहीं मिलेगा कैमरा के अंदर। तो दोस्तों आप बात कर लेते हैं realme C12 आपको लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर realme C12 को लेकर बहुत सारा कन्फ्यूजन है और realme मतलब सबको पागल बना रहा है, क्योंकि realme C11 है, c12 है, c15 है, मतलब फ़ोन ही फ़ोन है। आप अगर इस फ़ोन को ले लेंगे, realme C12 को आप लेंगे तो उसके एक महीने बाद इसका कुछ दूसरा मॉडल आपके पास आ जाएगा, तो आपके पास ये पुराना हो जाएगा और आप सोचेंगे कि थोड़ी देर वेट करते और ये फ़ोन लेते तो अच्छा होता। तो realme के साथ भी कुछ ऐसा ही कंडीशन है कि realme एक के बाद एक फ़ोन लॉन्च करे ही जा रहा है। realme C11 और c12 में आपको कुछ भी डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा, प्रोसेसर के अंदर, रैम के अंदर कुछ भी डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। बस इसके अंदर फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है और six thousand M H battery कर दिया गया है। कुछ भी चेंजेस नहीं है, कुछ भी न्यू नहीं है इसके अंदर, बस बैटरी और फिंगरप्रिंट को लगा दिया तो एक न्यू फ़ोन। तो दोस्तों जहाँ तक बात है कि realme C12 आपको लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, तो दोस्तों देखिए realme C12 आपको नाइन थाउजेंड में मिलता है और आप थोड़ा सा पैसा और अगर ऐड करेंगे तो आपको realme C3 और Narzo 10A आपको मिल जाएगा realme की तरफ से ही। तो आप realme C3 को ले सकते हैं, Narzo 10A को ले सकते हैं। तो उसके अंदर क्या होगा कि उसके अंदर जो ऑप्टिमाइजेशन है और उसके अंदर जो प्रोसेसर का क्वालिटी है वो अच्छा मिल जाएगा आपको। और Narzo 10A भी उस प्राइस पॉइंट के हिसाब से अच्छा फ़ोन है। तो मेरी बात माने तो आपको realme C12 लेना ठीक नहीं रहेगा। आप realme C3 के लिए जा सकते हैं, Narzo 10A के लिए जा सकते हैं, बट realme C12 में आपको उतना अच्छा परफॉर्मेंस भी नहीं मिलेगा, प्रोसेसर भी उतना अच्छा नहीं है और आपको मल्टीटास्किंग में लैग भी देखने को मिलेगा, गेम तो आप खेल ही नहीं सकते। तो आप क्या फ़ोन लेंगे वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। मेरी बात अगर सुने तो आप realme C12 के लिए मत जाइए, realme C3 और Narzo 10A के लिए जाइए, उसमें आपको अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे कर दीजिए ताकि हमारे चैनल से आने वाला हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो मिलता है अगले वीडियो में, टिल then good bye.